नमस्कार दोस्तों, सुपर स्टार classes में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पर्यावरण के मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे। चलिए दोस्तों, बिना देर किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट प्रश्न है आपका, Bhopal gas trasdi. Bhopal gas trasdi कब हुई थी? तो 3 दिसंबर 1984। कहने का मीन्स यहाँ पर यह है कि 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को मध्य प्रदेश के भोपाल में गैस, Bhopal gas trasdi देखने को मिली। ये घटना एक यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री, ये घटना एक यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में एमआईसी गैस के लीकेज होने के कारण हुई थी। तो यहाँ पर प्रश्न दोस्तों पूछा जाता है कि Bhopal gas trasdi में कौन सी गैस का लीकेज हुआ था? तो यहाँ पर कौन सी गैस का लीकेज हुआ था? तो आपका आंसर होगा एमआईसी। कौन सी गैस? एमआईसी। तो एमआईसी कौन? एमआईसी को मिक गैस भी कहते हैं। मिक का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है मेथाइल आइसोसाइनेट। क्या नाम है? Methyl isocyanate. और यहाँ पर इस फैक्ट्री में जो यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री थी, इसमें एक इंसेक्टिसाइड बन रहा था जिसका नाम है सेविन इंसेक्टिसाइड। सेविन इंसेक्टिसाइड, ये इंसेक्टिसाइड इसमें बन रहा था। और मिक गैस अत्यंत विषैली गैस थी और इसके रिसाव, कहने का मतलब इसके रिसाव से लगभग बयालीस सौ, यानी कहने का मतलब चार हज़ार से अधिक लोगों की यहाँ पर मृत्यु हुई थी। और ये लोग विकलांगता के शिकार और अंधता के शिकार हुए थे। कहने का मतलब ये है कि कई तरह की विकलांगता यहाँ को, यहाँ पर देखने को मिलती है। और यहाँ पर लगभग बयालीस टन एमआईसी गैस का लीकेज हुआ था। कितना एमआईसी गैस कितनी? तो बयालीस टन एमआईसी गैस का लीकेज हुआ था। कौन सी कंपनी थी? Union carbide factory. कौन सी फैक्ट्री थी? तो यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री। और कौन सी गैस लीकेज हुई थी, जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनता है, वो एमआईसी गैस। कौन सी गैस? MIC gas. ये घटना कब घटी? तो 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। कब घटी? जिसको कहा जाता है Bhopal gas trasdi के नाम से, Bhopal गैस ट्रेजेडी के नाम से जाना जाता है। ये घटना कहाँ, किस स्टेट में हुई थी? तो मध्य प्रदेश में हुई थी। और 4000 से भी अधिक लोगों ने यहाँ पर जान गंवाई थी और साथ ही साथ बहुत सारे लोग विकलांगता और अंधता के शिकार हुए थे। एमआईसी का अगर रासायनिक सूत्र पूछा जाए तो C S three N C O होता है। क्या होता है? C S three N C O होता है। और अगर आपसे ये पूछा जाए कौन सी, तो यूनियन कार्बाइड प्लांट लगा हुआ था, उसी को कह सकते हैं यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री। और इसी तरह की एक और विश्व में घटना देखने को मिलती है जो कि 26 अप्रैल 1986 में हुई थी, रूस के कहाँ पर? चिर्नोबिल। तो चिर्नोबिल में क्या हुआ था? तो परमाणु केंद्र नाभिकीय दुर्घटना हुई थी। तो यहाँ पर मुख्य रूप से क्या है, रेडियो एक्टिव रेडिएशन फैला था और ये भी घटना कुछ Bhopal gas trasdi जैसी ही थी। तो यहाँ पर प्रश्न, एक इम्पोर्टेंट प्रश्न बनता है कि चिर्नोबिल नाभिकीय दुर्घटना कब हुई थी और कहाँ हुई थी? तो 26 अप्रैल 1986 को हुई थी और कहाँ हुई थी? रूस में। नाभिकीय दुर्घटना से क्या सबसे बड़ा खतरा होता है कि लोगों, लोगों के जो ऊतक अंगों को भारी क्षति होती है इसमें, और अनुवांशिक लक्षणों के लिए जो कि काफ़ी हानिकारक होता है। तो काफ़ी दोनों घटनाएं काफ़ी दयनीय घटनाएं थी और इसमें मानव जीवन काफ़ी हद तक प्रभावित हुआ था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। आपसे एग्जाम में कई बार मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, mini Mata Rog किससे होता है, या इसी को बोलते हैं मिनी माता डिजीज़। तो मिनी माता डिजीज 1956 में हुआ था और ये मोस्टली किस में हुआ था, तो जापान के लोगों में। किस में हुआ था, तो जापान के लोगों में एक रोग देखा गया था mini Mata Rog. और ये किसकी वजह से हुआ था, तो पारा की वजह से। किसकी वजह से, पारा या मरकरी। तो जो mini Mata Rog होता है किससे होता है, तो पारा या मरकरी के कारण फैलता है। और ये कहाँ पर हुआ था, तो आपको पता है mini Mata Rog हुआ था जापान में। और किस शहर में हुआ था अगर पूछे प्रश्न में, तो मिनी माता शहर में। कारण यहाँ पर क्या था, जो फैक्ट्रियों से निकला हुआ अपशिष्ट पदार्थ था वो समुद्र में डाल दिया गया और समुद्रों का जो अपशिष्ट था वो छोटे-छोटे जो फाइटोप्लैंक्टन जैसे जीव थे उन्होंने उसको खाया। और साथ ही साथ फिकेशन होकर पहुंचने के बाद क्या होता है कि वो उनके अंदर चला जाता है। और फिर ये जो मछलियाँ थीं तो जापान के लोगों ने बहुत खाई, जिसकी वजह से उनमें कौन सा रोग हुआ, mini Mata Rog. तो ये काफ़ी हानिकारक प्रभाव यहाँ पर देखने को मिले और बहुत सारे लोगों को कई तरह की प्रॉब्लम्स यानी अपंगता की कई तरह की प्रॉब्लम्स झेलनी पड़ी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ब्लू बेबी सिंड्रोम। कौन सा रोग, ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम जो होता है ये किससे होता है, तो मोस्टली नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है। किसकी कमी के कारण, नाइट्रेट की अधिकता के कारण। यहाँ पर चूंकि कमी लिखी ये गलत लिख गया है, नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है। और मोस्टली जब किसी ये बच्चों में मतलब कहने का मतलब ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और जिससे व्यक्ति का शरीर कैसा लगता है, और इसी को ब्लू बेबी सिंड्रोम को हम क्या बोलते हैं, साइनोसिस भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, साइनोसिस भी कहा जाता है। और इसमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, शरीर व्यक्ति का कैसा पड़ जाता है, नीला पड़ जाता है। और ये किसकी अधिकता से होता है, तो नाइट्रेट की अधिकता से होता है, जो मोस्टली ब्लू बेबी सिंड्रोम। कौन सा सिंड्रोम, ब्लू बेबी सिंड्रोम। और ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। चलिए इसी क्रम में हम जो पिछला अभी हम लोगों ने मिनीमाता डिजीज़ की बात की तो उसी के डायग्राम को हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। किसी भी वाटर बॉडी में अगर मान लीजिए एल्गी होते हैं, मतलब छोटे शैवाल वगैरह, छोटे पौधे होते हैं, उनको खाने वाले जू प्लैंकटन यानी एल्गी को हम फाइटोप्लैंकटन बोलते हैं। और यहाँ पर छोटे जो जंतु होते हैं उनको जू प्लैंकटन कहा जाता है। इन्हीं को जब स्मॉल फिशेस खाती हैं, और स्मॉल फिशेस को कौन खाता है, तो बड़ी फिशेस खाती हैं, बिग फिशेस या लार्ज फिशेस कह सकते हैं। और लास्ट में ये खाया जाता है किसके द्वारा, तो ये लास्ट में ह्यूमंस के खाया जाता है। तो इस तरीके से खाद्य श्रृंखला के माध्यम से लगातार जो आपका पारा था वो मतलब लोगों में पहुंचा किसके माध्यम से, तो खाद्य श्रृंखला के माध्यम से पहुंचा था। और जो लोगों ने मछलियां खाई थी जिसकी वजह से ये बहुत बड़ी समस्या लोगों को हुई थी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम जो चर्चा करते हैं ब्लैक फुट डिजीज की, ये कॉमन क्वेश्चन है जो एग्जाम में आपकी UPTET super TET में काफ़ी अच्छे चांसेस हैं पूछे जाने के। और ब्लैक फुट डिजीज आपका UPTET पर्यावरण के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये मोस्टली किससे होता है? तो आर्सेनिक, आर्सेनिक की अधिकता के कारण होता है। किसकी अधिकता के कारण होता है? अगर किसी जल में पॉइंट जीरो फाइव मिलीग्राम पूछा जाता है आर्सेनिक की मात्रा कितनी होती है किसमें, तो जल में आर्सेनिक की कितनी मात्रा, पॉइंट जीरो फाइव मिलीग्राम अगर मात्रा पाई जाती है तो कौन सा रोग होता है? तो ब्लैक फुट डिजीज होता है। और भी कई सारे रोग होते हैं, जैसे आपकी आर्सेनिक से जैसे त्वचा कैंसर भी हो सकता है और लोगों को फेफड़ों का भी कैंसर हो सकता है। यहाँ पर ये डिजीज़ देखने को मिलते हैं मोस्टली किसकी वजह से, पानी में किसकी अधिकता है, आर्सेनिक की अधिकता अगर पाई जाती है तो उससे मोस्टली कौन सा रोग होता है? तो ब्लैक फुट डिजीज़। और ये आप एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिए, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मेरी तरफ से। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं यहाँ पर। तो आपका नेक्स्ट प्रश्न है फ्लोरोसिस। और फ्लोरोसिस क्या होता है? फ्लोरीन की अधिकता की वजह से। यानी कहने का मतलब यह है कि फ्लोरीन जल में अगर अधिक मात्रा में है, जिसकी मात्रा क्या दी है, ज़ीरो पॉइंट वन मिलीग्राम प्रति लीटर। अगर इतनी मात्रा वैसे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ये सामान्य मात्रा है, इस मात्रा से अगर अधिक मात्रा अगर आपको फ्लोरीन की अगर किसी जलभूमि के जल में अगर हुई है, कहने का मतलब, और अगर ये मनुष्य के शरीर में पहुंचती है तो इससे मोस्टली जो नुकसान होता है लोगों को फ्लोरीन की वजह से जो दांत होते हैं, दांत और मसूड़े काफ़ी हद तक कैसे हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, और जो मनुष्य की जो हड्डियां होती हैं वो डीके होने लगती हैं और भंगुरता टाइप की हड्डियों में भंगुरता टाइप की देखी जाती है या टेढ़ी मेढ़ी हड्डियां हो जाती हैं। किसकी वजह से होती हैं? तो फ्लोरोसिस की वजह से होती हैं। किसकी अधिकता से होता है? तो फ्लोरीन की अधिकता से होता है। नेक्स्ट हम डिजीज़ की बात करते हैं, इटाई इटाई डिजीज़। और ये UPTET में प्रीवियस क्वेश्चन पूछा ही गया था एग्जाम में और काफ़ी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इटाई इटाई डिजीज़, या इसी को कहा जाता है उच उच डिजीज़। यानी इटाई इटाई डिजीज़ का दूसरा नाम क्या है? तो उच उच डिजीज़। तो किसकी अधिकता से होता है? तो मोस्टली किसकी अधिकता से होता है? तो यहाँ पर आपके कैडमियम की अधिकता से होता है। किसकी अधिकता से? कैडमियम की अधिकता से। इसकी भी अगर मात्रा की बात कर लें कितनी होती है, तो पॉइंट जीरो फाइव मिलीग्राम प्रति लीटर होती है। ये आपको याद रखना है। एक लीटर में कितनी? पॉइंट जीरो फाइव मिलीग्राम क्या पाया जाता है? कैडमियम पाया जाता है। तो कौन सा डिजीज होता है आपका? इटाई इटाई डिजीज, या इसी को बोलते हैं उच्च उच्च डिजीज। तो हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया ब्लैकफुट डिजीज जो कि आर्सेनिक की वजह से होता है, और फ्लोरोसिस फ्लोरीन की वजह से, और इटाई इटाई डिजीज किससे होता है? कैडमियम की अधिकता से। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, biomagnification, या इसी को हिंदी में बोलते हैं जैव आवर्धन। पिछले कुछ दशकों से हमारे खेतों में इंसेक्टिसाइड जैसे D D T, B S C, two four D तो कहने का मतलब ये इंसेक्टिसाइड हैं और डीडीटी का यूज़ आप लोग जानते हो मच्छर के मारने के लिए आप 90 के दशक में बहुत ज़्यादा इसका यूज हुआ था और फिर इस पर इसको बैन कर दिया गया क्योंकि ये जैव आवर्धन के किसी भी खाद्य श्रृंखला में शामिल होने के बाद इसकी मात्रा टॉप कंज्यूमर तक, यानी जो सबसे आखिरी में व्यक्ति जो उपभोक्ता होता है उसके अंदर शरीर में सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। और मोस्टली डीडी की मात्रा जो होती है भारतीयों में, किसमें? भारतीयों में सर्वाधिक पाई जाती है। और ये किसी भी खाद्य श्रृंखला के माध्यम से एक माध्यम मतलब खाद्य श्रृंखला के माध्यम से एक जंतु से दूसरे जंतु में पहुंचती है। आइए इसको हम लोग जान लेते हैं कैसे इसका होता है। तो एक खास श्रृंखला को हम देखते हैं कि सबसे पहले किसी भी जल या वाटर बॉडी में फाइटोप्लैंक्टन यानी किसी तालाब या जो आपका रिवर है उसकी अगर खास श्रृंखला की बात करते हैं तो छोटे छोटे पौधे होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन। क्या बोलते हैं? फाइटोप्लैंक्टन। इनको खाने वाले क्या होते हैं? छोटे छोटे जंतु होते हैं जिन्हें बोलते हैं जू प्लैंकटन। क्या? जू प्लैंकटन होता है। और साथ साथ ही छोटे छोटे जंतुओं को खाने वाली हमारी छोटी छोटी फिशेस होती हैं जो खाती हैं। और इसके बाद आपकी यही जो लास्ट में आपकी लार्ज फिशेस खाती हैं और किसी लार्ज फिशेस को खाने वाला कोई ह्यूमन होता है या मनुष्य होता है तो अगर क्वांटिटी की बात करें यहाँ पर डी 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 टी या बी एस सी की, तो ये सर्वाधिक किस में पाया जाएगा? अगर इसी खास श्रृंखला से अगर हम रिलेटेड बात करते हैं, अगर मछली को अगर मनुष्य खाता है तो सर्वाधिक मात्रा किसके अंदर होगी? तो मनुष्य में होगी। किसमें? मैन में। आइए इस पर हम देख लेते हैं एक बार। देखिए यहाँ पर दिखाया भी गया है छोटे छोटे जो आपके शैवाल वगैरह हैं और छोटे मतलब पौधे हैं उनको खाने वाले छोटे छोटे प्लैंकटन हैं, उनको छोटी मछली, फिर उसके बाद बड़ी मछली और उससे भी बड़ी मछली। तो ये आपको दिख रहा होगा इस डायग्राम में। और यहाँ पर माइग्नो biomagnification के थ्रू या जैव आवर्धन के थ्रू क्या होता है, डीडीटी की अधिकतम मात्रा इस जो बड़ी मछली में, व्हेल्स में सर्वाधिक मात्रा में पहुंच जाता है। देखिए उसका जमाव भी दिखाया गया है। तो इस तरीके से जो कीटनाशी पदार्थ हैं किसी भी खाद्य श्रृंखला में प्रवेश करने के बाद टॉप कंज्यूमर जो होता है, सबसे अंतिम में जो उपभोक्ता होता है उसके अंदर डीडी की मात्रा, डीडीटी की मात्रा सर्वाधिक होती है या टॉक्सिक एलिमेंट की मात्रा सर्वाधिक होती है। तो यहाँ पर हम लोग एक बात अब हम सीधी सी और जान लेते हैं कि biomagnification की जो हमने बात की थी, और एक और टर्म दिया है यहाँ पर बायो एकुमुलेशन क्या है या जैव संचयन क्या है। देखिए ये जो पदार्थ होते हैं, टॉक्सिक पदार्थ होते हैं जो किसी भी मनुष्य या जीव जंतुओं के लिए हानिकारक होते हैं, उनका लगातार किसी भी कोशिका में इकट्ठा होना ही क्या कहलाता है, जैव संचयन क्या कहलाता है। तो यहाँ पर जैव संचयन कहलाता है, यानी डीडीटी की मात्रा हो सकती है या किसी अदर हानिकारक टॉक्सिक मतलब विषैले पदार्थ की मात्रा हो सकती है। अगर किसी भी जंतु में लगातार वो कोशिकाओं में इकट्ठा हो रहा है तो इसको हम बोलेंगे क्या, बायो एक्यूमुलेशन, यानी डीडीटी का अगर कोशिकाओं में संचय हो रहा है तो इसको कहेंगे जैव संचयन। और किसी खास श्रृंखला के माध्यम से अगर एक जंतु से दूसरे जंतु में इन डीडीटी या बीएससी या अदर किसी विषैले पदार्थ का अगर लगातार मतलब एक, एक जंतु से दूसरे जंतु में अगर संचयन हो रहा, मतलब आवर्धन, मतलब वो आगे बढ़ता है, तो लास्ट वाला जो उपभोक्ता होगा, टॉप कंज्यूमर होगा, तो उसमें biomagnification देखने को मिलेगा और उसमें सर्वाधिक वो मात्रा देखने को मिलेगी। यहाँ से जो सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न बनते हैं कि आपका जो डीडीटी है वो मतलब मोस्टली बहुत ज़्यादा विषैला होता है, क्योंकि ये इसका अपघटन नहीं होता है, हज़ारों साल तक ये वैसा ही पड़ा रहता है और इससे होने वाले बहुत सारे जो रोग हैं, जैसे कि मोस्टली रूप से इससे कैंसर होता है और जीव जंतुओं की कई सारे इंटरनल ऑर्गन भी ख़राब हो जाते हैं अदर दूसरे कार्बनिक विषैले पदार्थों की वजह से। चलिए, तो हम लोगों ने यहाँ पर बहुत अच्छे से biomagnification और बायो एक्यूमुलेशन को समझा। चलिए हम नेक्स्ट प्रश्न पर बात करते हैं। तो अब यहाँ पर हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक algal bloom क्या है। अब algal bloom क्या है इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि algal bloom क्या है। algal bloom या इसी को बोलते हैं किसी आ, किसी मतलब वाटर बॉडी में, यानी तालाब में कह सकते हैं, झील या रिवर्स में छोटे शैवालों का बहुत तेज़ी के साथ अतिवृद्धि अगर देखने को मिलती है, यानी पूरी सतह पर अगर किसी तालाब के काई जैसी आपको काई जैसे मतलब कह सकते हैं प्लांट देखने को मिलते हैं या शैवाल छोटे छोटे देखने को मिलते हैं, या अगर आपने कभी देखा होगा कि धान के खेतों में जो ब्लू ग्रीन एल्गी यानी साइनोफाइसी वर्ग के जो शैवाल होते हैं और या मिजोफाइसी भी उसको बोलते हैं, तो ब्लू ग्रीन एल्गी यानी एनामिना नास्टाक। कारण क्या होता है, किसी भी वाटर बॉडी में जब सल्फेट या नाइट्रेट की मात्रा या पोषक पदार्थों की मात्रा बहुत तेज़ी के साथ बढ़ती है तो उससे क्या होता है, शैवाल भी तेज़ी से बढ़ जाते हैं। अगर कोई भी पोषक पदार्थ अगर अधिक बढ़ता है तो शैवालों का विकास भी तेज़ी से होगा और जिससे वहाँ का जल जो होगा पानी का वो विषैला हो जाता है, जैसे माइक्रोसिस्टिस जैसे शैवाल उस जल को विषैला कर देते हैं। और यहाँ पर जो जैव संचयन होता है तो सूक्ष्म जीव हैं आपके बैक्टीरिया वगैरह या अदर कह सकते हैं शैवाल हैं, तो यहाँ पर एक और या जल में रहने वाले दूसरे जीव, मछली हुई या कछुआ हुआ या अदर जीव हुए, इन सब जीवों के लिए ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो एल्गम algal bloom जो बनता है किसी भी रिवर में या तालाब में बहुत ही हानिकारक है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और नास्टॉक ये क्या है, algal bloom वाले शैवाल। माइक्रोसिस्टिस बहुत विषैला शैवाल होता है जो जल में विषाक्तता को यानी टॉक्सिटी को बढ़ा देता है, जिससे वहाँ के जानवर जल पीने की वजह से मर भी जाते हैं। तो आप लोग इसको समझ पाए होंगे कि algal bloom क्या टर्मिनोलॉजी है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से आपके शुरू हो रहे हैं और भी ज़्यादा एग्जाम में आपके UPTET super TET में बहुत बार पूछे भी गए हैं और पूछे जाने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। आपकी जो UPTET नवंबर 28 नवंबर को होने वाली है, चलिए इसको डिस्कस करते हैं। तो वायु प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम अधिनियम कब लागू हुआ कह सकते हैं, ये एक्ट कब बना? तो वायु प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम अधिनियम 1981 में। कब? तो आप बड़े अच्छे से इसको याद कर लीजिए। किस प्रश्न को? वायु प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम अधिनियम 1981। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। जल प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम अधिनियम 1974। जल को लेकर ये कब लागू हुआ? जल प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम अधिनियम 1974 में, जबकि वायु प्रदूषण नियंत्रण रोकथाम अधिनियम कब आया? 1981 में। दोनों ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी के साथ हम थर्ड प्रश्न की बात करते हैं, नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तो ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण रोकथाम अधिनियम ये जो पारित हुआ था, यहाँ पर थोड़ा 2000 में हुआ था। कब हुआ था? 2000 में। यहाँ पर एक को हम जीरो बना लेते हैं। चलिए, तो ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण रोकथाम अधिनियम कब लागू हुआ? तो 2000 में लागू हुआ। जल प्रदूषण नियंत्रण रोकथाम कब हुआ? तो 1974 में। वायु प्रदूषण नियंत्रण एवं रोकथाम अधिनियम कब? तो 1981। हम इसलिए इसका बार बार रिवीजन कर रहे हैं ताकि आप लोगों को सही तरीके से दोस्तों सीख जाओ और मतलब लर्न कर लो आने वाली आगामी परीक्षाओं के लिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। ये ये तो प्रश्न बहुत ही मतलब कॉमन सा प्रश्न है जो एग्जाम के लिए सबसे महत्वपूर्ण मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका, paryavaran संरक्षण अधिनियम। तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब भारत में लागू हुआ? तो 1986 में। कब? 1986 में। तो बड़े अच्छे से क्या इसको तो बहुत अच्छे से याद करना है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब? 1986 में। और नेक्स्ट हम बात करते हैं वन संरक्षण अधिनियम तो 1980 में। दोनों ही बहुत अच्छे प्रश्न हैं, बहुत बढ़िया, और ये UPTET के लिए तो सुपर प्रश्न है आपके। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पर एक संस्था है सीपीसीबी, इसका पूरा नाम पूछा जाता है एग्जाम में, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। इसका पूरा क्या नाम है? तो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। ये संस्था पूछी जाती है, इसका मतलब हेड ऑफिस कहाँ है? तो आपका हेड ऑफिस, इसका हेड ऑफिस कहाँ है? तो सीपीसीबी का हेड ऑफिस है न्यू दिल्ली में, यानी दिल्ली में। E coli, E coli bacteria होता है और ये यानी जल प्रदूषण, जल प्रदूषण का क्या है? संकेतक है, इसीलिए इसको कहा जाता है इंडिकेटर ऑफ वाटर पोल्यूशन। अगर आपसे पूछा जाए कि जल प्रदूषण का संकेतक कौन है, तो आपका कौन सा बैक्टीरिया? ई कोलाई बैक्टीरिया। कौन सा बैक्टीरिया? तो आप अच्छे से याद रखें कि ई कोलाई बैक्टीरिया हमारा कैसा है, तो वाटर ये आपका जल प्रदूषण का मतलब संकेतक है। एक और प्रश्न आपने पढ़ा होगा कि इंडिकेटर ऑफ एयर पोल्यूशन, तो आपका आंसर हो जाता है लाइकेंस, और ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आपसे पूछा जाए, आपसे पूछा जाए इंडिकेटर ऑफ एयर पोल्यूशन, तो आपका आंसर हो जाएगा लाइकेंस। क्या हो जाएगा? लाइकेंस दोस्तों।
और आप एक तो जानते हो कि लाइकेंस जो होता है एल्गी और फंगल के एसोसिएशन से बनता है, इसलिए वो कैसा होता है, सहजीवी जीव। ये भी कई बार प्रश्न पूछा गया है कि सहजीवी जीव निम्न में से कौन सा है, तो आपका कौन होता है, लाइकेन, जिसमें शैवाल और फंग आपके कवक एक साथ दोनों से संबंधित रहते हैं और ये क्या है, एक अच्छा सहजीवता का एक अच्छा उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ भारत में? तो उन्नीस सौ बहत्तर में। कब? उन्नीस सौ बहत्तर में। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब? तो उन्नीस सौ बहत्तर में। बड़ा ही अच्छा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये सीरीज भी काफ़ी आपके लिए अच्छी टॉपिक की है। तो वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर। फिर नेक्स्ट प्रश्न आपका, भारतीय वन्य जीव संस्थान ये कहाँ पर है? तो आपका आंसर होगा देहरादून। कहाँ पर? देहरादून में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। और वन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? तो ये भी देहरादून है। तो दोनों ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको अगर पूछा जाए एग्जाम में वन भारतीय वन्य जीव संस्थान तो देहरादून, वन अनुसंधान संस्थान तो देहरादून आपका आंसर होगा। और लास्ट प्रश्न की बात करते हैं तो वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये भी आपका कहाँ पर है? देहरादून में। वीडियो पसंद आया हो आप लोगों को तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। जय हिंद।